आज हम शशम जमात का मजमून साइंस, इसका दूसरा सबक, जानदारों की दुनिया, इस सबक के सवाल के जवाब हम सीखेंगे। सबसे पहले, पहला सवाल जो है, दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब लिखिए। पहला है अलिफ, नबातात और हैवानात के दरमियान का फ़र्क वाज़ेह कीजिए। नबातात और हैवानात, इनमें क्या फ़र्क है? तो बहुत सारे फ़र्क है। यहाँ पर हमने सिर्फ तीन फ़र्क के बारे में मैंने लिखा हूँ और आप लोग और लिख सकते हैं। पहला है, नबातात अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करते हैं, हैवानात अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार नहीं करते हैं, वो नबातात पर मुनहसिर होते हैं। दूसरा फ़र्क है, नबातात जब तक ज़िंदा रहते हैं उनकी नशोनुमा जारी रहती है और हैवानात की नशोनुमा एक मखसूस अरसे तक ही होती है। तीसरा है, नबातात अपनी जगह ख़ुद से तब्दील नहीं कर सकते, हैवानात अपनी जगह ख़ुद से तब्दील कर सकते हैं। यानी नबातात जो है वो एक जगह से दूसरी जगह हरकत नहीं करते। भाई ये पेड़ पौधा यहाँ पर है, ये यहाँ से उधर चलेगा उसका उसका, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन हैवानात जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। अब आइए इधर दूसरा सवाल, नबातात और हैवानात में पाई जाने वाली यकसानियत को बयान कीजिए। अभी हमने जो पहला सवाल देखा था ये नबातात और हैवानात में फ़र्क था। अब दूसरा सवाल, नबातात और हैवानात में यकसानियत यानी एक जैसी क्या बातें हैं, तो उसके अंदर है पहला, नबातात और हैवानात दोनों ही जानदार हैं, ये तो एकदम क्लियर बात है। दूसरा है नशो नुमा, नफ्स, अखराज, जवाबी अमल की सलाहियत, हरकत और अफजाइश नस्ल, ये अफ़ाल दोनों में है। दोनों की अफजाइश नस्ल होती है, दोनों के दोनों में हरकत होती है, दोनों की नशोनुमा होती है, दोनों को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, तनफ़्फ़ुस का अमल होता है। इसी तरह नबातात और हैवानात दोनों का ही जिस्म खुलियात से बना होता है। दोनों को ही ज़िंदा रहने के लिए हवा, पानी और ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। तो ये हमने दो सवाल है, एक सवाल में फ़र्क है नबातात और हैवानात में, दूसरे सवाल में नबातात और हैवानात में पाई जाने वाली यकसानियत है। अब उसके बाद तीसरा सवाल देखिए यहाँ पर, नबातात की दुनिया हमें किस तरह फ़ायदेमंद है या किस तरह मुफीद है? तो नबातात की दुनिया से हमें क्या फ़ायदे हैं? तो नबातात हमारे लिए ग़िज़ाई अशिया फ़राहम करते हैं, जैसे अनाज, सब्ज़ी, तरकारी, फल वगैरह। कुछ नबातात हमारे लिए अद्वियात, अद्वियाती अहमियत रखते हैं। दरख्तों से हमें लकड़ियाँ हासिल होती हैं, कपास हासिल होती है, जिससे हम कपास से धागा बनता है, हमारे कपड़े बनाए जाते हैं। हमारी ज़िंदगी की अहम ज़रूरतें ग़िज़ा, लिबास और मकान नबातात से ही पूरी होती है। अब यहाँ पे देखिए, हैवानात की दुनिया से हमें क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। अभी हमने नबातात की दुनिया से फ़ायदे सीखा, अब हैवानात से हमें क्या फ़ायदे हैं? तो पालतू जानवर जैसे गाय, भैंस, बकरी वगैरह हमारे लिए कई तरह से मुफीद होते हैं। दूध, अंडे, गोश्त वगैरह हैवानात से ही हासिल होते हैं। बैल, घोड़े, ऊँट जैसे जानवर बार बरदारी और सवारी के काम आते हैं। यानी हम एक जगह से दूसरी जगह उनकी गाड़ियाँ भी बनती हैं, गाड़ियों का भी इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से देखिए, अब उसके जानदार किस तरह से गैर जानदार से मुख्तलिफ है। देखिए सवालात सब अलग अलग है। जानदार अब गैर जानदार आ गए। अब जानदार जो है गैर जानदार से किस तरह मुफीद है? जवाब, जानदारों में नशोनुमा होती है, ग़िज़ा का इस्तेमाल, तनफ़्फ़ुस, अखराज, जवाबी अमल की सलाहियत, हरकत और अफजाइश नस्ल जैसे अफ़आल अंजाम देते हैं। <coughs> जानदार को एक ख़ास अरसे के बाद मौत आ जाती है। यह तमाम अफ़आल और खसूसियात गैर जानदारों में नहीं पाई जाती। यानी जानदार, जो जानदार है, नबातात और हैवानात, इनकी नशोनुमा होती है, ये बढ़ते हैं और ओ, उनको मौत आती है। लेकिन जो गैर जानदार है, जैसे ब्लैक बोर्ड है, दरवाज़ा है, दीवार है, ये जैसे अभी है पचास साल के बाद भी वैसी रहेंगी, ये ना बढ़ेंगी ना इनको मौत आएगी। लेकिन जानदार जो है उनको मौत आती है। अब देखिए यहाँ पे उसके आगे का सवाल, कौन किस उज़्व की मदद से सांस लेता है? अब देखिए यहाँ पर अलिफ है, <coughs> मछली, मछली जो है गलफड़े से सांस लेती है, सांप फेफड़े, सारस फेफड़े, केचुआ जिल्द, इंसान फेफड़े, बरगद का दरख्त पत्तों की मसा, पत्तों के मसामात और लार्वा जो है तनफ़्फ़ुसी सुराख। ठीक है, अब तीसरा जो सवाल है, कौस में दिए हुए अल्फाज का इंतखाब करके खाली जगह पूर कीजिए। अब यहाँ पर तमाम खाली जगह एक साथ दी, दी गई है कौस में, तो जिसमें ऑक्सीजन, मौत, अखराज, कार्बन डाइऑक्साइड, रद्द अमल, शुआई तरकीब। अब इन अल्फाज को हमको मुनासिब खाली जगह में यहाँ से ढूंढ कर लिखना है। पहला है इसके अंदर नबातात का अपनी ग़िज़ा नबातात का अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार करने के अमल को डैश डैश कहते हैं, यानी शुआई तरकीब। ठीक है, सूरज की रोशनी में वो ग़िज़ा तैयार करते हैं। दूसरा है, जिस्म में डैश डैश गैस जज्ब करने और डैश डैश गैस खारिज करने के अमल को तनफ़्फ़ुस कहते हैं, यानी सांस लेना और सांस छोड़ना। तो देखो, जिस्म में ऑक्सीजन हम गैस जज्ब करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज करते हैं। इसी तरह से फासिद मादों को जिस्म से खारिज करने का अमल डैश डैश कहलाता है, अखराज, अमल अखराज कहलाता है। मुहर्रिक के जवाब में अमल की सलाहियत को, मुहर्रिक के जवाब में अमल की सलाहियत को रद्द अमल कहते हैं, रद्द अमल कहते हैं। और आखिरी है, अरसा हयात के इख्तिताम पर हर जानदार को मौत आती है। ठीक है, आप इसको अच्छी तरह से पढ़ें और खुशखत राइटिंग में लिखिए।